हेलो friends, स्वागत है अपने YouTube channel Study watt पर। इस video में बताएंगे सोने के गहनों का कीमत कैसे निकाला जाता है। अगर जो आपको सोने के गहनों का कीमत निकालना नहीं आता है तो आप सही जगह आए हैं और सही video को क्लिक किए हैं। इस video को देखने के बाद आपको सोने के गहनों का कीमत निकालना आ जाएगा और सोनार के ठगी से बच जाएंगे। तो चलिए इस video को शुरू करते हैं। सबसे पहले समझेंगे सोना कितने कितने कैरेट का होता है। तो देखिए, सोना 18 कैरेट का होता है, 22 कैरेट का होता है और 24 कैरेट का होता है। 22 और 18 कैरेट का जो सोना होता है इसमें कुछ परसेंट मिलावट होती है, अशुद्धियाँ होती हैं। और जो ये 24 कैरेट का सोना है ये एकदम प्योर होता है, इसमें कोई मिलावट नहीं होता है। अब कहेंगे कैरेट क्या है? कैरेट में सोने को मापा जाता है, यही कैरेट है, मापन की इकाई है कैरेट। अब समझेंगे सोने के गहनों का कीमत कैसे निकाला जाता है। सबसे पहले लिखेंगे gold price और प्लस मेकिंग चार्ज और प्लस जीएसटी। सबसे पहले लिखते हैं gold price plus making charge plus GST. ये मेकिंग चार्ज क्या है? सोनार द्वारा बनाए गए गहनों का खर्च है ये मेकिंग चार्ज। तो चलिए एक क्वेश्चन के माध्यम से समझते हैं सोने के गहनों का दाम निकालना। तो क्वेश्चन है 22 कैरेट के 10 ग्राम हार का दाम उनचास हज़ार पाँच सौ साठ रुपये है, तो 5.6 ग्राम हार का दाम क्या होगा? तो सबसे पहले हमको क्वेश्चन में दिया है 10 ग्राम हार का दाम दिया है उनचास हज़ार पाँच सौ साठ रुपये ये दिया है। 10 ग्राम हार का दाम दिया है उनचास हज़ार पाँच सौ साठ रुपये। तो हम सबसे पहले निकालेंगे 1 ग्राम हार का दाम। तो 1 ग्राम हार का दाम हो जाएगा उनचास हज़ार पाँच सौ साठ और बटे में 10 हो जाएगा। तो एक जीरो से एक जीरो कैंसिल, बचा चार हज़ार नौ सौ छप्पन रुपये। ये हो गया हमारा 1 ग्राम हार का दाम। 1 ग्राम हार का दाम है चार हज़ार नौ सौ छप्पन रुपये। तो 5.6 ग्राम का दाम क्या होगा? तो 5.6 ग्राम का दाम निकालने के लिए पाँच दशमलव छः का गुणा चार हज़ार नौ सौ छप्पन में करेंगे, चार हज़ार नौ सौ छप्पन में। तो गुणा करते हैं चार हज़ार नौ सौ छप्पन गुणे पाँच दशमलव छः, तो छः का गुणा छः में करेंगे आएगा छत्तीस, हासिल तीन, छः पच्चीस तीस, तीस में तीन जोड़ेंगे तैंतीस के तीन, हासिल तीन, छः नवा चौवन, चौवन में तीन जोड़ेंगे तो सत्तावन के सात, हासिल पाँच, छः चौक चौबीस, चौबीस और पाँच जोड़ेंगे तो उनतीस आ जाएगा। अब छः का गुणा इनमें हो गया, अब पाँच का गुणा इनमें करेंगे तो पाँच छः का तीस के शून्य, एक अंक छोड़ के हासिल तीन, पाँच पच्चीस पच्चीस, पच्चीस तीन अट्ठाईस के आठ, हासिल दो, पाँच नवा पैंतालीस, पैंतालीस और दो जोड़ेंगे तो आएगा सैंतालीस के सात, हासिल चार, पाँच चौको बीस, बीस में चार जोड़ेंगे तो आएगा चौबीस। गुणा करते समय इनको जोड़ा जाता है तो इनको अब जोड़ लेंगे तो छः उतर जाएगा। देखिए किसी संख्या में अगर जीरो जोड़ेंगे तो वह संख्या प्राप्त होता है, तो यह हो जाएगा तीन, सात आठ जोड़ेंगे तो पंद्रह का पाँच हासिल एक, नौ में सात जोड़ेंगे सोलह और एक हासिल सत्रह का सात हासिल एक, दो में चार जोड़ेंगे तो छः और एक हासिल सात हो जाएगा और दो उतार लेंगे। अब देखिए दशमलव एक अंक के बाद है तो एक अंक के बाद दशमलव लगा देंगे तो आ गया हमारा सत्ताईस हज़ार सात सौ तिरपन दशमलव छः रुपये। तो हमारा आ गया पाँच दशमलव छः ग्राम का दाम सत्ताईस हज़ार सात सौ तिरपन दशमलव छः रुपये। अभी इसमें सोनार लेगा मेकिंग चार्ज और जीएसटी अलग से। मान लीजिए वो मेकिंग चार्ज चार परसेंट ले रहा है और जीएसटी उस पर पाँच परसेंट जीएसटी है, तो इन दोनों को जोड़ लेंगे बराबर हो जाएगा आठ परसेंट। अब सत्ताईस हज़ार सात सौ तिरपन का आठ परसेंट निकालेंगे। अगर जो आपको परसेंट निकालना नहीं आता है तो उसके लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, वहाँ से देख सकते हैं। तो निकालते हैं सत्ताईस हज़ार सात सौ तिरपन दशमलव छः गुणे आठ बटे सौ, ये हो गया।
अब एक किसी संख्या में सौ से भाग देते हैं तो दशमलव हमेशा बाएं साइड खिसकता है, तो यहाँ पर दो जीरो है तो दो जीरो बाएं साइड खिसक जाएगा तो आएगा। तो इन संख्या को उतार लेंगे इसी तरह, और दशमलव यहाँ पर छः के बाद है तो ये दो अंक खिसक कर आ जाएगा दो सौ सतहत्तर दशमलव पाँच तीन छः गुणे आठ। अब दो सौ सतहत्तर दशमलव पाँच तीन छः का गुणा आठ में करेंगे तो यहाँ पर करके देख ले रहे हैं, दो सौ सतहत्तर दशमलव पाँच तीन छः गुणे आठ, आठ छः अड़तालीस की आठ हो गया, हासिल चार, आठ त्रिक चौबीस, चौबीस में चार जोड़ेंगे तो आएगा अट्ठाईस के आठ, हासिल दो, पाँच अठे चालीस, चालीस में दो जोड़ेंगे तो हो जाएगा बयालीस के दो, हासिल चार, सात गुणे आठ करेंगे तो हो जाएगा छप्पन, छप्पन में चार जोड़ेंगे तो आएगा साठ के शून्य, हासिल छः। अब फिर दोबारा सात का गुणा आठ में करेंगे तो आएगा छप्पन, छप्पन में छः जोड़ेंगे तो आएगा बासठ, अब बासठ के दो हासिल छः, आठ का गुणा दो में करेंगे तो सोलह, और सोलह में छः जोड़ेंगे तो आएगा बाईस। ये हो गया। अब देखिए तीन अंक के बाद दशमलव है तो अंत से तीन अंक के बाद दशमलव लगा देंगे। तो देखिए लास्ट से तीन अंक के बाद दशमलव है तो यहाँ पर भी लास्ट से तीन अंक के बाद दशमलव लगा देंगे, एक दो तीन, यहाँ पर हो गया। तो हमारा आंसर आ गया दो हज़ार दो सौ बीस दशमलव दो आठ आठ। ये आ गया जीएसटी और प्लस मेकिंग चार्ज। तो हमको निकालना है सोने का टोटल मूल्य, तो मेकिंग चार्ज प्लस जीएसटी में ये दाम जोड़ देंगे सत्ताईस हज़ार सात सौ तिरपन दशमलव छः। अब इनको हम जोड़ते हैं, सत्ताईस हज़ार सात सौ तिरपन दशमलव छः में दो हज़ार दो सौ बीस दशमलव आठ आठ जोड़ेंगे। तो देखिए दशमलव के नीचे हमेशा दशमलव रहना चाहिए, पहली बात जोड़ में। अब इनको जोड़ते हैं तो देखिए आठ के ऊपर कोई संख्या नहीं है तो मान लेंगे हम जीरो, तो आठ में जीरो जोड़ेंगे तो कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, तो ये संख्या उतर जाएगा आठ। अब ये हो गया। अब देखिए आठ में छः जोड़ेंगे तो आठ छः चौदह के चार हासिल एक हो गया।
अब तीन में जीरो जोड़ेंगे, किसी संख्या में जीरो को जोड़ेंगे तो वह संख्या प्राप्त होता है, तो होगा तीन और एक हासिल बचा है तो हो जाएगा चार, ये हो गया। अब पाँच में दो जोड़ेंगे तो सात आएगा, सात में दो जोड़ेंगे तो नौ आएगा, और सात में दो जोड़ेंगे नौ आएगा, और दो यहाँ पर उतार लेंगे। अब देखिए कई अंक के बाद दशमलव है, तो दशमलव है, दो अंक के बाद दशमलव है, एक दो, तो एक दो अंक के बाद दशमलव लगा देंगे। तो हमारा फाइनल जो मूल्य आ गया उनतीस हज़ार नौ सौ चौहत्तर दशमलव चार आठ रुपये, ये हो गया टोटल मूल्य। तो आपको समझ में आ गया होगा सोने के गहनों का दाम कैसे निकाला जाता है। अगर समझ में आ गया है तो वीडियो कर दीजिए लाइक और चैनल पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब। मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तो जय हिंद जय भारत।